में ajay devgan एंड काजोल मैम पूरे फैमिली के साथ इसी बंगलों में रहते हैं। Welcome back to blog channel, आप सभी का स्वागत करते हैं इस प्यारे से ब्लॉग में। मैं अभी जूहू में, ये जूहू का नज़र आप देख सकते हैं, काफ़ी रोड पे भीड़ भाड़ है एंड लाइटिंग लगा है एंड ये पेड़ काफ़ी ही खूबसूरत लग रहा है। ये आ, सीधा ये जाएंगे थोड़ा लगभग 100 मीटर के आसपास तो उधर जलसा है। ये 11 नंबर रोड पे मैं खड़ा हूँ। इधर आप जाएंगे, इधर धर्मेंद्र पाजी, रानी मुखर्जी, ajay devgan सबका घर का घर इस गली में जो है 11 नंबर रोड पे है। ये आपको बोर्ड पे भी दिख रहा होगा, ये बोर्ड पे एन एस रोड नंबर 11 में ajay devgan सबका घर इसी में है। अभी ajay devgan का घर जिसमें रह शिव शक्ति, वो अभी टूटा फूटा है, उसका अभी मॉडिफिकेशन चल रहा है, तो अभी दूसरे घर में रह रहे हैं। उसी घर का आपको व्यू मैं दिखाने वाला हूँ। स्टेन करके नाम है उस बंगलों का, जिस बंगला में ajay devgan अभी फ़िलहाल रह रहे हैं काजोल मैम के साथ। वो जो मेरे पीछे आपको दिख रहा है ना स्टेन, ग्रीन कलर का पर्दा लगा हुआ, उसी में अभी ajay devgan सर रहते हैं पूरे फैमिली के साथ। उसके जस्ट बाजू में ही थोड़ा ही लगभग 50 मीटर के दूरी में उसका पुराना बंगला है जिसमें शिव शक्ति जो अभी मॉडिफिकेशन चल रहा है। तो इस ब्लॉग में मैं ajay devgan का स्टेन जो घर में अभी रह रहे हैं उसका फुल ब्लॉग दिखाने वाला हूँ, अंदर एंड बाहर का व्यू दिखाने वाला हूँ। ajay devgan के कार कलेक्शन के बारे में बताऊंगा, उसका नेटवर्क के बारे में बताऊंगा, उसका मुंबई में और कितने जगह बंगलो है उसके बारे में बताऊंगा। तो सब कुछ मतलब ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ ajay devgan सर के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस ब्लॉग बने रहें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट कर जरूर बताइए ब्लॉग कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं ajay devgan का स्टेन बंगलो। Let's start. तो ये ये 11 नंबर रोड है, आप मैं बोर्ड पे भी आपको दिखा देता हूँ। ये 11 नंबर रोड है, देख रहे हैं ना, 11 नंबर रोड में ajay devgan सर स्टार्टिंग में ही ajay devgan सर का बंगला है। और इधर आप सीधा जाएंगे ना थोड़ा ही दूर लगभग 100 मीटर के आसपास, तो उधर अमिताभ बच्चन का बंगला है जो कि जलसा है। और ये काफ़ी महंगा एंड पॉश एरिया है। आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत सा दिख रहा है ये लोकेशन। इसी में थोड़ा ही दूर जाएंगे ना तो ajay devgan जिस बंगला में स्टेन में रहते हैं उसका मैं व्यू आपको दिखाऊँगा इसी बंगला में। ये जो रोड नंबर 11 है इसी के अंदर में है। आ, सामने जो आपको ग्रीन कलर की पर्दा यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना, यही ajay devgan, इसी में ajay devgan सर रहते हैं अभी फ़िलहाल में। तो चलिए ले चलते हैं आपको बंगला के पास और दिखाते हैं वहाँ का व्यू एंड उसके बंगले के बारे में एंड ajay devgan के बायोग्राफी के बारे में बताते हैं। शुरू से लेकर लास्ट तक इस ब्लॉग में बने रहे। आ, यही स्टैंड है जिसमें अभी फ़िलहाल में ajay devgan एंड काजोल मैम पूरे फैमिली के साथ इसी बंगलों में रहते हैं। इसके जो पीछे में वो जो ग्रीन कलर का आपको दिखाई दे रहा है ना पर्दा, वो ऊपर से वही है शिव शक्ति। इसके जस्ट पीछे में ये भी बंगला उसका है और इससे पहले वो शिव शक्ति में रहते थे। वो जो पीछे आपको ग्रीन कलर का पर्दा दिख रहा है ना, ये उसका शिव शक्ति है जो अभी आ, अभी वो मॉडिफिकेशन है, उसी बिल्डिंग पहले रहते थे, अभी वो उसमें कुछ नया कर रहे हैं, अभी उसमें मॉडिफिकेशन चल रहा है। तो इसी बिल्डिंग में अभी रहते हैं ajay devgan एंड काजोल मैम पूरे फैमिली के साथ।
सबसे पहले एस टेन बंगलो का एड्रेस आपको बता देता हूँ, जिसमें ajay devgan एंड काजोल मैम रहती है। इस बंगलो का नाम एस टेन है और ये ग्यारह नंबर रोड में स्थित है, जुहू के ग्यारह नंबर रोड में स्थित है। आप जैसे जलसा के लिए जाओगे ना, जलसा से जस्ट पहले एक या दो बंगलो पहले लेफ्ट में एक गली जाती है जो ग्यारह नंबर है और गली के फर्स्ट बंगलो ही एस टेन है, जिसमें ajay devgan एंड काजोल मैम रहती है इसी बंगलो में। आ, इससे पहले वो शिवशक्ति में रहते थे, आ, जो इसके जस्ट बाजू में ही है, वो अभी रिपेयरिंग हो रहा है। आ, जैसे वो रिपेयरिंग हो जाएगा तो ये ajay devgan एंड काजोल मैम उसमें शिफ्ट हो जाएंगे और ये जलसा के करीब में ही, और इसी में धर्मेंद्र पाजी, रानी मुखर्जी और कई सेलिब्रिटी के सबका घर इसी आ, रोड नंबर ग्यारह में ही है। तो चलिए जानते हैं ajay devgan सर का बायोग्राफी। ajay devgan हिंदी फिल्म के मशहूर अभिनेता, निर्देशक और निर्माता है। अजय का जन्म दो अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को दिल्ली में एक पंजाबी परिवार में हुआ था। उसके परिवार का बॉलीवुड से बहुत ही करीबी का रिश्ता रहा। उनके पिता veeru devgan एक स्टंट कोरियोग्राफर और एक्शन फिल्म निर्देशक हैं, और तो वही उनकी माँ वीना फिल्म निर्माता है। उनके भाई अनिल देवगन भी एक फिल्म निर्माता और पटकथा लेखक भी है। ajay devgan सर का पढ़ाई की बात करें तो ajay devgan की शुरुआती पढ़ाई silver beach high school Juhu से हुआ। उसके बाद उन्होंने मीठीबाई कॉलेज से स्नातक की डिग्री ली। तो चलिए जानते हैं ajay devgan सर की शादी के बारे में। तो ajay devgan की शादी मशहूर अभिनेत्री काजोल से हुई है, जिनके दो बच्चे हैं, बेटी nysa और बेटा युग है। अजय और काजोल की जोड़ी पहली बार उन्नीस सौ पंचानवे आई फिल्म हलचल में नजर आई थी। फिल्म इंडस्ट्री के जानकार कहते हैं कि इन दोनों में प्यार इसी फिल्म में पनपना शुरू हुआ था। इसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज हुई फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में काजोल एक बड़ी स्टार बन गई, लेकिन अब तक उसके अफेयर को शक्ल नहीं मिल पाई थी। परंतु उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई फिल्म प्यार तो होना ही था कि शूटिंग के दौरान दोनों में नज़दीकियां बढ़ने लगी और शूटिंग पूरी होते होते बिना मोहब्बत का इजहार किए ही दोनों इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि हम हमें शादी कर लेना चाहिए। इसके बाद इन दोनों ने देर नहीं की और उन्नीस सौ निन्यानवे में बहुत ही सामान्य शादी समारोह में महाराष्ट्र तरीका से ही शादी कर ली। अपने करियर की शुरुआती दौर में ajay devgan लड़कियों के दिल पर भी राज किया करते थे और यही वजह थी कि बॉलीवुड के कई टॉप हीरोइन के साथ इनके अफेयर की खबरें हमेशा बनी रहती थी। इसमें से करिश्मा कपूर और रवीना टंडन भी शामिल थी, जिन्होंने दिल तोड़कर उन्होंने काजोल से उन्नीस सौ निन्यानवे में शादी कर ली।
यहाँ तक कि इस बात को दुख होकर रवीना टंडन ने सुसाइड करने तक की कोशिश कर डाली थी। शादी के बाद एक बार एक फिल्म में फिल्म के प्रमोशन के दौरान अजय ने अपनी लव स्टोरी के बारे में बताया था कि मैं बहुत चुपचाप रहता था। काजोल समझती थी कि मैं घमंडी हूँ और हम दोनों में बहुत कम बात हुआ करता था, लेकिन धीरे धीरे शुरू हुई और फिर आगे बढ़े। हम दोनों पहले प्रपोज नहीं किया, पहले हम दोनों दोस्त बने और फिर एहसास हुआ कि हमें शादी कर लेनी चाहिए। मैं बहुत बड़े स्तर पर शादी नहीं करना चाहता था, इसलिए सब चुपचाप हुआ। ajay devgan करियर की बात करें तो अजय ने अपनी फिल्म करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म फूल और कांटे से की थी। ये फिल्म उस समय की सुपरहिट रही थी। इस फिल्म में दो मोटरसाइकिल पर पैर रखकर इसके द्वारा किया गया स्टंट आज भी चर्चा का विषय बना हुआ है। इस फिल्म में किए गए उन्होंने अभिनय के लिए फिल्म फेयर का बेस्ट मेल डेब्यू का अवार्ड भी मिला था। उसकी अगली फिल्म जिगर जो कि 1992 में आई थी, जो बॉलीवुड की मार्शल आर्ट फिल्म थी। इस फिल्म में उन्होंने अपोजिट करिश्मा कपूर नजर आई थी। यह दिवाली वीकेंड पर रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस पर उस साल की सातवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला फिल्म बन गई थी। इसके बाद उन्होंने संग्राम जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में, विजयपथ उन्नीस सौ चौरानवे में, दिलवाले उन्नीस सौ चौरानवे में, सुहाग उन्नीस सौ चौरानवे में, नाजायज़ उन्नीस सौ पंचानवे में, दिल जले उन्नीस सौ छियानवे में और इश्क उन्नीस सौ संतानवे में जैसे सफल फिल्में में अभिनय किया। उन्नीस सौ अंठानवे में उन्होंने महेश भट्ट की फिल्म ड्रामा जख्म में अभिनय किया और उन्हें फिल्म में उसकी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पहला राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ निन्यानवे में उसकी सबसे चर्चित फिल्म हम दिल दे चुके सनम रिलीज हुई थी, जिस जिसमें उन्होंने नवराज का किरदार निभाया था। यह एक ऐसा किरदार था जो अपनी पत्नी को उसके प्रेमी के साथ मिलाने की कोशिश करता था। इस फिल्म से उन्होंने बहुत खुशियां बटोरी थी। इंडस्ट्री में कई ऐसे लोग हैं जो मानते हैं कि ajay devgan अपनी आंखों से ही सारा अभिनय कर लेते हैं। यही कारण है कि अजय ने कई ऐसे फिल्में दी हैं जिन्होंने निर्देशकों को भरपूर मनोरंजन किया। ajay devgan के द्वारा की गई कुछ अन्य फिल्मों the untold story, Bhagat Singh, Uncut, Gangajal, Yuva, Apahran, Omkara, Golmaal, upon time in Mumbai, Rajneetik Singham, son of Sardaar, Badshah Singham और रेडी आदि शामिल है। ajay devgan ने फिल्म के साथ साथ साल 2021 में एक crime drama web series Rudra the edge of darkness अपना डिजिटल डेब्यू भी किया था। इस सीरियल में उन्होंने पुलिस अफसर का किरदार निभाया था, तो आगे चलकर एक साइको किलर बन जाता है।
चलिए जानते हैं ajay devgan के पुरस्कार के बारे में। फिल्म में किए गए प्रदर्शन के लिए उन्हें अब तक कुल 32 पुरस्कार से नवाजा गया है। वो बहुत ही अच्छे एंड उम्दा कलाकार है, उन्हें कई तरह के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो चलिए जानते हैं ajay devgan के कार कलेक्शन के बारे में। वो बहुत ही कार के शौकीन है। और उसका फर्स्ट कार बताता हूँ, रॉयल्स रोज जो कि 8.10 करोड़ है, रेंज रोवर जो 2.10 करोड़ है, ऑडी क्यू सेवन जो कि 1 करोड़ है, B M W X seven series जो कि 1.07 करोड़ है, बी एम डब्ल्यू सेवन सीरीज जो कि 1.4 करोड़ है, ऑडी ए फाइव जो 55 लाख का है, मर्सिडीज बेंज एस क्लास 1.57 करोड़ है, मर्सिडीज जी एल क्लास जो 1.7 करोड़ है, मिनी कूपर जो 40 लाख है, और उसके पास एक वैनिटी वैन भी है जो काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी आलीशान है और काफ़ी लग्जरियस है, जिसका प्राइस 3 करोड़ रुपया बताया जाता है। और ajay devgan के टोटल नेटवर्थ की बात करें तो 70 मिलियन डॉलर है, इंडियन रुपीज़ में 522 करोड़ के मालिक हैं। और वो आलीशान बंगला में रहते थे Shivshakti, जिसका कॉस्ट 60 करोड़ रुपया बताया जाता है, वो उसका भी रिपेयरिंग हो रहा है और जिसमें भी रह रहे वो भी उनका खुद का है, स्टैंड बंगला, ये भी कई करोड़ों का है। और ajay devgan पर मूवी 35 करोड़ रुपया चार्ज करते हैं, बट हर मूवी में वह 50% शेयर रहते हैं और उसके प्रॉफिट का 50% ajay devgan का होता है। और ajay devgan ने कुछ इन्वेस्टमेंट भी करके रखा है, उससे भी अच्छा खासा मुनाफा आता है और एड का भी ना करोड़ों रुपया चार्ज करते हैं ajay devgan। तो यही था ajay devgan के बायोग्राफी जो आप लोग के साथ मैं शेयर किया। ये ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि ऐसे वीडियो आप लोग के लिए मैं बनाता रहूं। फिर मिलते हैं किसी ऐसे ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।